तो गाइज लाने हैं आपको english में पूरे 100 आउट ऑफ 100 और ये है बिल्कुल आसान, बिकॉज अगर आप चलोगे एक सिस्टमैटिक वे में तो ये कुछ भी मुश्किल नहीं है कि आप एक अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। So hi guys and welcome back to your own channel. मैं हूं आपका Vishal sir, Vishal Kumar Jaiswal. Guys आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास 10th के english पेपर को आप किस तरह से क्रैक करोगे, क्या कुछ आप ऐसा करोगे कि आपके आएंगे 95 प्लस मार्क्स, ठीक है, और ये बहुत आसान है। सबसे पहला पॉइंट गाइज कि अभी आपको ये दिमाग से निकाल देना है कि आपके एग्जाम कब होने वाले हैं, वो मार्च में होने वाले हैं कि अप्रैल की मई की जून, अभी हमको उसको फोकस नहीं करना है। अभी हमें बात करना है कि जो कुछ अभी नया चेंजेस आए हैं एग्जाम pattern में, स्पेशली अभी हम बात करेंगे क्लास 10th english की, तो English Class 10 के पेपर में कितने सारे बदलाव आए हैं, हमको इसको फोकस करना होगा, ठीक है। तो वो चीज़ों को हम अगर फोकस कर लेते हैं और अपने लूप होल्स को अगर हम हटा लेते हैं तो definitely you are going to score a big mark, ठीक है। तो गाइज यहां पे पहले मैं आपको बता दूं कि CBSE 10th class English paper का जो पेपर pattern है वो चेंज तो हुआ है, ये हम सभी जानते हैं। 30% सिलेबस रिडक्शन हुआ है, वो तो सबको पता है, ठीक है। कई पोर्शंस डिलीट हुए हैं, ठीक है, कुछ को घटाया गया है, ग्रामर हो या लिटरेचर, दोनों जगह से, वो हम सभी को पता है। लेकिन हमें करना क्या क्या है, ठीक है। तो गाइज मैं पहले आपको बता दूं कि सबसे बड़ा जो चेंजेस है वो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में, ठीक है। यहां पे क्या चेंजेस आया कि जैसे अगर 2020 की अगर हम बात करें तो उसमें आपके जो english पेपर में जो ऑब्जेक्टिव मार्क्स के क्वेश्चन थे वो सिर्फ 10 मार्क्स के क्वेश्चन थे, लेकिन अगर हम इस बार की अगर हम बात करें तो आपके 40 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं और 40 मार्क्स के आपके आ रहे हैं Subjective, यानी कि बहुत बड़ा चांस हो सकता है स्कोर करने के लिए। लेकिन कब होगा ये संभव बेटा? ये संभव तभी होगा जब आप अपना पूरा सब्जेक्ट को आप अच्छे से आपने कवर किया हुआ हो, जितने भी पोर्शंस हैं दोनों बुक के, ठीक है, जितने भी चैप्टर्स हैं, अगर आपने उसको डीपली लिया हुआ है तो definitely you are going to score in a very good manner, ठीक है। बहुत कुछ बताएंगे लेकिन अभी एक सेकंड के लिए मैं आपको रोक रहा हूं। पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम आपको लगातार नोट्स अवेलेबल करा रहे हैं of each and every subject, class 10th हो या ट्वेल्थ, पीडीएफ फॉर्म में आपको नोट्स मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है। गाइज अभी हम बात कर रहे थे क्लास 10th English सब्जेक्ट की, ठीक है। तो यहां पे अभी हमने बोला, हमने जाना कि क्या चेंजेस आए हैं। पहला चेंजेस तो ये है कि पिछले साल की अगर हम बात करें तो सिर्फ 10 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, लेकिन इस बार की अगर हम बात करें तो 40 ऑब्जेक्टिव है, 40 Subjective है, यानी कि कवर हो सकता है और काफी अच्छा कवर हो सकता है। लेकिन कैसे? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं बुक के अंदर से, तो नेचुरल है आपको चैप्टर को, दोनों बुक्स के चैप्टर को, हर चैप्टर को आपको अच्छे से पढ़ना है। एटलीस्ट आप स्टोरी समझो या जो चैप्टर है उसको आप पूरा कवर करो, ठीक है। अगर कवर रहेगा तो आपको पता रहेगा कि भाई ऑब्जेक्टिव वे में किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, तो 40 मार्क्स तो गाइज आपके वहीं पर ही हैं।
गाइज, अगर आप भी क्लास 11 के स्टूडेंट्स हैं और क्लास 12 में जाने वाले हैं, साथ ही साथ अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं आईआईटी जेईई की, तो गाइज आप सभी के लिए ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन हो सकता है, क्योंकि India's the largest learning platform Unacademy has come up with two batches for class 11 and 12 students, Excellence for class 11th and Edge for class 12th, JEE Main and Advanced 2022, एक unique batch which is going to be start from 29th December. In this course, top educators will revise the class 11 syllabus and then complete the whole 12th class syllabus from the basic. The course will include strategy, tips and tricks, practice questions, time management techniques for JEE exam. ये एक साल का कोर्स कवर किया जाएगा हिंदी में और आपको नोट्स प्रोवाइड होगा english में। So students, I suggest you all don't miss this golden opportunity. इस बैच के सब्सक्रिप्शन को तुरंत लें मेरे प्रोमो कोड विशाल कुमार को यूज करके और पाएं 10% discount. For more details go to the link in description. ठीक है, अब यहां पे मैं आपको बता दूं कि ग्रामर के साथ साथ लिटरेचर के भी कई पोर्शंस को हटा दिया गया है। ठीक है, तो अभी हमको अगर जानना हो, बहुत बच्चे मुझसे सवाल करते हैं कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि कौन-कौन से पार्ट को हटाया गया, तो सबसे सिंपलेस्ट वे में मैं आपको एक बात बताऊं, cbse का ऑफिशियल Sample Paper जो cbse की तरफ से रिलीज किया गया है, आप उसको फोकस करो, उसको आपको ध्यान देना है। अगर cbse के ऑफिशियल Sample Paper को आपने देखा है तो आपको आइडिया हो जाएगा, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे आप देखो। और अगर आप जानना चाहते हो कि प्रॉपर वे में और कौन-कौन से डिलीटेड पोर्शंस हैं, तो हमने डेडिकेटेड वीडियो दिया हुआ है, चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से आप निकाल लो, आपको मिल जाएगा। वैसे मैं अभी आपको बहुत कुछ बताऊंगा। ठीक है, अब यहां पे मैं आपको एक खास बात बता दूं, कोई भी सब्जेक्ट हो, मैथ्स ऑब्वियसली छोड़ करके, ठीक है, मैथ्स को छोड़ करके आपको डिफरेंट सब्जेक्ट्स में एक टॉपिक पे क्वेश्चंस आ सकता है, ये एक्सपर्ट्स भी कह रहे हैं, वो है कोरोना यानी कि कोविड नाइनटीन। ठीक है, इस पैंडेमिक से जुड़ा हुआ आपको कोई ना कोई क्वेश्चन या पैराग्राफ राइटिंग या कुछ भी चीज या लेटर राइटिंग में कहीं से घुस आएगा, लेकिन आपको मिल सकता है। तो आपको कोविड के बारे में आपको प्रिपरेशन होना चाहिए, वो क्या चीज है, उसके अंदर में क्या चीजें हैं, वो कैसे फैला, कहां से फैला, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन डिटेल्स आप ले लो यार। ठीक है, आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो आपने उसको कवर कर लिया। अब हम बात करते हैं यहां पे, अ, लेटर राइटिंग की। तो लेटर राइटिंग गाइज यहां पे है आपका 5 मार्क्स का, और आपको दो टाइप के लेटर लिखने के लिए मिल सकते हैं, एक है लेटर टू एडिटर और दूसरा है बिजनेस लेटर्स। ठीक है, तो I hope guys कि आपको, अ, एडिटर को लेटर कैसे लिखा जाता है या बिजनेस लेटर कैसे लिखा जाता है आपको आता होगा। अगेन मैं आपको यहां रोक रहा हूं कि अगर आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में हमें पूछिए। और ना सिर्फ इतना, हमने आपको क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी यहां बहुत बेनिफिट है कि क्लास टेन ट्वेल्थ के लिए सभी के लिए हमने जो डिफरेंट टाइप्स के लेटर्स हैं वो सारे के सारे लेटर्स हमने अपने चैनल में दिए हुए हैं। आप थोड़ा सा पढ़ोगे आपका प्रिपरेशन हो जाएगा। ठीक है, तो यहां आपका लेटर राइटिंग में हो गया मार्क्स एकदम पक्का। अब हम बात करते हैं एक बहुत ही खास बात की।
पहली बार ऐसा हो रहा है कि एनालिटिकल पैराग्राफ क्वेश्चन जो है वो इस बार पूछा गया है। Analytical paragraph question with image आएगा, यानी कि कोई एक इमेज होगा और उससे रिलेटेड फिर एक पैराग्राफ होगा और आपको सारा चीज को जवाब देना है अच्छे से समझ करके। तो इसका प्रिपरेशन आपको करना होगा और मुझे नहीं लगता है कि कोई दिक्कत है। अगर आप एक, एक इमेज देखते हो, सपोज आप कोई भी एक इमेज देखते हो, कोई भी एक फोटो, ठीक है, तो उससे रिगार्डिंग आपको अगर स्टोरी लिखना पड़े या आपको उससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस हो तो मुझे नहीं लगता है कि दिक्कत का कोई सामना करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, हालांकि मुश्किल नहीं है, आप आराम से इसे कर लोगे। आपको बताया कि जो जो डिलीटेड पोर्शंस हैं किसी भी सब्जेक्ट के, not only about, we are talking about English, किसी भी सब्जेक्ट में जो भी डिलीटेड पोर्शंस हैं, टॉपिक्स हैं, पहले आप उसको फोकस कर लो कि भाई कौन-कौन से वो टॉपिक्स हैं जिन जो जो हट चुके हैं। तो जैसा मैं आपको बता दूं, एक रफ में मैं आपको बता देता हूं, जैसे ग्रामर पोर्शन से आपके, पैसिव वॉइस, uh, जो है, कॉजेज है, नाउन है, एडवर्ड, कॉजेज है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये जो पोर्शंस हटे हैं आपको उसको देख लेना है। अगर आपको कंफ्यूजन है तो इसके लिए हमने आपको, आपको एक डेडिकेटेड वीडियो दिया है डिलीटेड पोर्शंस का, डिफरेंट सब्जेक्ट्स का, आप चैनल के प्लेलिस्ट से उसको जरूर देख लेना, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूं कि जो एग्जाम का pattern है वो है कैसा, ठीक है। तो ये आपको मालूम है टोटल मार्क्स 100 है, थियोरेटिकल पार्ट 80 मार्क्स का है, जो इंटरनल असेसमेंट होगा वो होगा 20 मार्क्स का, तो 80 प्लस 20 हो गया आपका 100। अब यहां पूरी तरह से आप समझो कि आपका जो question paper होगा वो फिगर आउट कैसे होगा, ठीक है। sample paper आपने देखा होगा, लेकिन मैं आपको रफ में आपको मैं बता देता हूं कि ये दो पार्ट्स में आपके बुक है, question paper है, ठीक है। Part A 40 मार्क्स जो कि होगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, और Part B वो भी है आपका 40 मार्क्स का, लेकिन वो है आपका Subjective पार्ट, ठीक है। तो Part A में देखिए आपको रीडिंग सेक्शन से 20 मार्क्स का दो पैसेज रहेगा, ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे। 20 मार्क्स का दो पैसेज है, आपको वो करना है। ग्रामर मार्क्स, ग्रामर से आपके आएंगे 10 मार्क्स, ठीक है, और इसमें भी ऑप्शन मौजूद है, ठीक है। अब अगर हम लिटरेचर की बात करें तो 10 मार्क्स, 10 मार्क्स आएंगे दो क्वेश्चंस जो हैं, दो बुक्स, फर्स्ट फ्लाइट और uh, जो दूसरा बुक है उससे, ठीक है। यहां पे आपका हो गया जो Part A है वो कंप्लीट हो गया। और, और अगर हम बात करें Part B की, तो जो मैंने अभी आपको बताया था कि Subjective मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, 40 मार्क्स तो उसमें भी रहेगा, लेकिन यहां पे क्या होगा, राइटिंग सेक्शन से आपके आएंगे 10 मार्क्स, ठीक है, जिसमें कि लेटर 5 मार्क्स का होगा जो मैंने अभी अभी आपको बताया था, और एनालिटिकल पैराग्राफ जो है वो होगा 5 मार्क्स का, यानी कि 5 प्लस 5 वो हो गया आपका टोटल 10, ठीक है। अब यहां पे देखिए कि शॉर्ट आंसर क्वेश्चन जो होंगे, यहां पे अब वो आया Subjective है ना, तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस आ गए। 20 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, 20 मार्क्स के 10 क्वेश्चन, इजी है, काफी इजी है। 10 मार्क्स यानी कि आप कह सकते हो कि एक एक क्वेश्चन जो है वो 2 मार्क्स का है, 2 मार्क्स का है तो आप खुद ही समझ सकते हो कि उसमें आपको टाइम स्पेंड कितना करना है या लिखना कितना है, तो इजीली है, ठीक है। सारे बुक से क्वेश्चन आएगा, ये बोलने का चीज नहीं है। और अब आ जाइए सिर्फ एक चीज पे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पे। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के गाइज पूरे बुक से क्वेश्चन होंगे और आ, दो मा दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे 10-10 मार्क्स के, ठीक है, मतलब 10 मार्क्स के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
अब गाइज ये था पूरा का पूरा खाका, पूरा का पूरा ग्राफ जो मैंने अभी आपको समझाया, ठीक है। Part A, Part B, आपका पूरा का पूरा question paper इससे है। तो गाइज इसको अगर आप पूरी तरह से कर लेते हो ना तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ये मैं आपको एकदम अश्योर कर सकता हूं। लेकिन आपको क्या करना होगा, पूरी तरह से पहले आप समझ लो कि जो डिलीटेड पोर्शन है उसको हटा दो, उसके बाद में आप तैयारी शुरू करो। अब वो चाहे लिटरेचर पोर्शन से हटा हो या ग्रामर पोर्शन से हटा हो, उसको आप फोकस कर लो, ठीक है। बात बाकी लेटर राइटिंग या एनालिटिकल जो पैराग्राफ आएगा, ये सब में आपको कोई इश्यूज नहीं होगा। अगर जरा भी इश्यूज हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना, मैं आपको ये सेपरेटली इसका एक क्लास दे दूंगा, ठीक है। तो I hope कि आप आज आपको इसमें टिप्स मिल गए जो हम देना चाहते थे आपको, कि बेस्ट टिप्स टू गेट अच्छा खासा marks in your English paper of class 10th English, ठीक है गाइज। तो I hope कि आपको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला। कैसा बेनिफिट मिला, क्या मिला, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। और आपके कोई भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चंस हैं तो आप वो मुझे बताइए, हम आपको के लिए पूरी तरह से आपको हेल्प करेंगे, आपको सजेशंस देंगे, एडवाइस देंगे, जो मदद होगा वो हमसे बन पड़ेगा, हम जरूर करेंगे। तो गाइज अभी इस वीडियो में इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। This is your Vishal sir signing off. Please stay calm, stay safe, stay healthy. जय हिंद, जय भारत।